नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target CivilServices में। और देखिए, आज है 2 जनवरी और Madhya Pradesh के डेली current affair में आज हम 2 जनवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affair होंगे उन पर डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिए अभी हाल ही में Madhya Pradesh के किस खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया जाएगा? तो ये ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर कहाँ से है? खरगोन से है और शूटिंग से खेल, शूटिंग खेल से है। प्राची यादव, ठीक है, ये ग्वालियर से है। इनका संबंध किस खेल से है? पैरा कैनो प्लेयर है, ठीक है। और सुशीला चानू ये कहाँ से है? तो ये Madhya Pradesh महिला हॉकी टीम की सदस्य भी रही है और इनका संबंध वैसे मणिपुर से है, ठीक है। तो इन तीनों को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया जाएगा। और 2023 के अर्जुन अवार्ड कितने खिलाड़ियों को दिए गए हैं? तो ये 26 खिलाड़ियों को दिए गए हैं। अर्जुन अवार्ड की स्थापना 1961 और इसमें पुरस्कार राशि कितनी जाती है? 1961 पुरस्कार राशि पंद्रह लाख रुपए। और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे किसे मिला है? तो ये चिराग शेट्टी को, ठीक है, और सात्विक साईराज को, दोनों बैडमिंटन से है, तो इनको 2023 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। और Madhya Pradesh के पूर्व हॉकी स्टार व टीम इंडिया के वर्तमान कोच शिवेंद्र सिंह को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो इनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। शिवेंद्र सिंह हॉकी से है, किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये ग्वालियर से है, ठीक है। और इनको 2023 का द्रोणाचार्य पुरस्कार मिलेगा। विश्वामित्र पुरस्कार भी Madhya Pradesh में कोचेस मतलब खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है और हमारे देश में खेल प्रशिक्षकों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो ये द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। और द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना 1985 में की गई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो इसमें भी पुरस्कार राशि 15 लाख रुपए दी जाती है। हाल ही में 20 दिसंबर 2023 से 20 फरवरी 2024 तक जल महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये खंडवा के हनुवंतिया में किया जा रहा है, मतलब खंडवा डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, खंडवा। और इसका कौन सा संस्करण आयोजित किया जा रहा है? तो ये आठवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है, ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो जल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ये खंडवा में किया जा रहा है। और Madhya Pradesh की किस रामसर साइट पर इंटरप्रिटेशन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो ये सिरपुर तालाब पर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। हमारे Madhya Pradesh में कितनी रामसर साइट है? चार। हमारे देश में 75, ठीक है। पहली रामसर साइट भोज वेटलैंड 2002 में इसको रामसर साइट का दर्जा प्राप्त हुआ था। बाकी तीनों रामसर साइट को कब? 2022 में, ठीक है, 2022 में। पहली रामसर साइट भोज वेटलैंड, दूसरी साख्य सागर झील जो कि शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में है, तीसरी सिरपुर तालाब, ठीक है, तीसरी सिरपुर तालाब और चौथी यशवंत सागर। तो याद रखिएगा सिरपुर तालाब और यशवंत सागर किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में नेशनल सेंटर ऑफ सिस्मोलॉजी यानी एनसीएस के अनुसार Madhya Pradesh के किस जिले में 3.6 तीव्रता का भूकंप दर्ज किया गया है? तो ये सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में।
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में नेशनल सेंटर ऑफ सिस्मोलॉजी, ठीक है, देखिए नेशनल सेंटर ऑफ सिस्मोलॉजी जो है इसको राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र भी कहा जाता है और ये देश में भूकंप की गतिविधि की निगरानी के लिए भारत सरकार की नोडल एजेंसी है, ठीक है। और इसका मुख्यालय जो है वो न्यू दिल्ली में है। इसने अभी हमारे Madhya Pradesh के सिंगरौली जिले में 3.6 तीव्रता का भूकंप दर्ज किया है। और देखिए आपको पता ही होगा कि अभी जापान में, जापान में कितनी तीव्रता का भूकंप आया है, तो ये 7.4, ठीक है। कितनी तीव्रता का भूकंप आया है यहाँ पर जापान में 7.4 और सिंगरौली में 3.6। भूकंप की तीव्रता और अवधि का पता लगाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो ये सिस्मोग्राफी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो भूकंप की तीव्रता और इसकी अवधि का पता लगाने के लिए सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है। और तो देखिए नेशनल सेंटर ऑफ सिस्मोलॉजी के अनुसार Madhya Pradesh के सिंगरौली जिले में 3.6 तीव्रता का भूकंप दर्ज किया गया है और एनसीएस पृथ्वी विज्ञान के अंतर्गत आता है। भूकंप की घटनाओं को कंपन के परिणाम या तीव्रता के अनुसार मापा जाता है। परिमाण मापने को रिक्टर पैमाने के रूप में भी जाना जाता है। यह परिमाण भूकंप के दौरान जारी ऊर्जा से संबंधित है, जिसे पूर्ण संख्या में यानी 0 से 10 में व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री कौन है? श्री मोहन यादव जी। तो इन्होंने Madhya Pradesh में तबला दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की है? तो ये 25 दिसंबर को, ठीक है। तो अब हमारे Madhya Pradesh में हर साल 25 दिसंबर को तबला दिवस मनाया जाएगा। और देखिए आपको पता ही होगा कि अभी हाल ही में हमारे Madhya Pradesh के ग्वालियर शहर में, कहाँ पर? ग्वालियर शहर में तानसेन समारोह का आयोजन किया गया था। और ये तानसेन समारोह का कौन सा संस्करण है? तो ये निन्यानवेवां संस्करण है। और देखो 25 दिसंबर को यहाँ पर जो तानसेन समारोह का आयोजन किया जा रहा था, तो यहाँ पर 1500 से अधिक तबला वादकों ने एक, एक साथ अपनी प्रस्तुति देकर Guinness world of book records में अपना नाम दर्ज करवाया है। इसी दिन अब 25 दिसंबर को हमारे Madhya Pradesh में तबला दिवस भी मनाया जाएगा। अच्छा, तानसेन समारोह का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये ग्वालियर में किया जा रहा है। और कौन सा आयोजन है ये? निन्यानवेवा आयोजन संस्करण है। राष्ट्रीय तानसेन सम्मान भी दिया जाता है। तो 2022 का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये पंडित गणपति भट्ट को। और तानसेन सम्मान की शुरुआत कब से की गई थी? तो ये 1980 से की गई थी, ठीक है, 1980 से की गई थी। और इसमें पुरस्कार राशि 5 लाख रुपए दी जाती है, ठीक है। 2021 का जो है वो पंडित नित्यानंद हल्दीपुरी को मिला था, 2020 का सतीश व्यास को मिला था और 2019 का किसे मिला था? पंडित विद्याधर को मिला था। और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। और देखिए आपको पता ही होगा कि ग्वालियर को यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी की सूची में भी शामिल किया गया है। हमारे देश की जो दो सिटी है, कौन कौन सी? एक तो केरल की कोझिकोड, ठीक है, केरल की जो कोझिकोड है इसे साहित्य के लिए शामिल किया गया है और ग्वालियर को संगीत शहर के रूप में शामिल किया गया है। तो याद रखिएगा 25 दिसंबर को तबला दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और देखिए बात करें 31 अगस्त को हमारे Madhya Pradesh में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये विमुक्ति जाति दिवस मनाया जाता है। कब से मनाया जा रहा है? 2021 से मनाया जा रहा है, ठीक है।
तो 31 अगस्त को हमारे Madhya Pradesh में विमुक्ति जाति दिवस मनाया जाता है। देखिए ये जो दिवस है ये खानाबदोश और अर्ध खानाबदोश जनजातियों की एक विशेष पंचायत का आयोजन किया गया था यहाँ पर। तो इसी दिन से हम विमुक्ति जाति दिवस मना रहे हैं। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? संबंधित वर्ग को अधिक से अधिक लाभ प्रदान कर विकास की मुख्य धारा से जोड़ना है। 15 नवंबर की बात करें तो देखिए 15 नवंबर को हमारे Madhya Pradesh में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो हमारे Madhya Pradesh में 15 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। और 15 नवंबर को ही बिरसा मुंडा जी की जयंती भी है। इसी दिन 2022 में हमारे Madhya Pradesh में पेसा एक्ट भी लागू हुआ था। और 2 मई को हमारे Madhya Pradesh में लाडली लक्ष्मी उत्सव मनाया जाता है। पहली बार कब मनाया था ये? तो ये 2022 में मनाया था, ठीक है। तो 2 मई को, दो, दो मई को हमारे Madhya Pradesh में लाडली लक्ष्मी उत्सव मनाया जाता है। और देखिए इसके पहले MPPSC में ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ठीक है। 2021 में विमुक्ति जनजाति दिवस कब मनाया जाता है पूछा था, तो ये 31 अगस्त को मनाया जाता है। और 2022 का जो हुआ था उसमें पूछा था कि Madhya Pradesh में लाडली लक्ष्मी उत्सव कब मनाया गया, तो ये 2 मई को मनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में किस उच्च न्यायालय में IVSS court room live audio visual streaming system class OTT platform को शुभारंभ किया गया है? तो ये हमारे Madhya Pradesh उच्च न्यायालय में, Madhya Pradesh हाईकोर्ट में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में हमारे Madhya Pradesh हाईकोर्ट में IVSS court room live audio visual streaming system OTT platform का शुभारंभ किया गया है। और इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो हमारे Madhya Pradesh के मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि विजय कुमार मलिमथ है, ठीक है। तो के द्वारा ये अभी शुभारंभ किया गया है। और देखिए बात करें हमारे Madhya Pradesh उच्च न्यायालय की, तो ये कहाँ पर है? जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। इसकी स्थापना 1956 में हुई थी और इसके पहले जो मुख्य न्यायाधीश थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह जी थे, और दूसरे मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये गणेश प्रसाद भट्ट थे, ठीक है। दूसरे मुख्य न्यायाधीश भी नाम याद रखिएगा, गणेश प्रसाद भट्ट थे हमारे Madhya Pradesh के दूसरे मुख्य न्यायाधीश, पहले मोहम्मद हिदायतुल्लाह। इसकी दो खंडपीठें हैं, एक तो इंदौर में है और एक ग्वालियर में है, ठीक है। इन दोनों की स्थापना 1968 में हुई थी, ठीक है। और तीसरी जो खंडपीठ है वो भोपाल में प्रस्तावित है। भारतीय उच्च न्यायालय भारतीय संविधान के भाग छठे अध्याय 5 अनुच्छेद 214 के तहत संवैधानिक अदालतों के रूप में स्थापित है। तो देखिए 21 दिसंबर 2023 को Madhya Pradesh के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रवि विजय कुमार मलिमथ ने Madhya Pradesh हाईकोर्ट में आम नागरिकों की सहूलियत के लिए एकीकृत वीडियो निगरानी प्रणाली यानी IVSS court room live audio visual streaming system यानी क्लास तथा ओटीटी प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया है। उच्च न्यायालय जबलपुर में वीडियो निगरानी प्रणाली और court room live audio visual streaming system class परियोजनाएं प्रारंभ हो गई है और यह देश में पहली बार हुआ है जब किसी राज्य के उच्च न्यायालय के द्वारा राज्य में सभी जिला और तहसील अदालतों के लिए कार्रवाई की लाइव स्ट्रीमिंग की व्यवस्था की गई है। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है आ, हमारे देश के नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष, पहले उपाध्यक्ष जो थे अरविंद पनगड़िया, तो इनको अभी हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को नियुक्त किया गया है। ये है अरविंद पनगड़िया जी, तो इन्हीं को अभी सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और ये नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। और देखिए सोलहवें वित्त आयोग का सचिव किसे बनाया गया है? ऋत्विक रंजन पांडे है। ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऋत्विक रंजन पांडे ये सोलहवें वित्त आयोग के सचिव और सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? अरविंद पनगड़िया है, ठीक है। और देखिए जो वित्त आयोग है हमारे देश के संविधान के किस आर्टिकल में इसका उल्लेख है? तो ये 280 में है, ठीक है। 280 में वित्त आयोग का उल्लेख किया गया है। और वित्त आयोग का एक अध्यक्ष की नियुक्ति जो है वो किसके द्वारा की जाती है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और ये किस अनुच्छेद में है? तो ये 280 एक में है, ठीक है। 280 एक में अध्यक्ष की नियुक्ति है जो कि राष्ट्रपति के द्वारा की जानी है। वित्त आयोग का उल्लेख जो है वो 280 में है, ठीक है। और वित्त आयोग के अध्यक्षों की नियुक्ति, सदस्यों और अध्यक्षों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और इनके अध्यक्षों एवं सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पांच वर्ष का होता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। और इसका गठन कब किया गया था वित्त आयोग का? तो ये 1951 में किया गया था, ठीक है। वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? 1951 में किया गया था। वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी जी थे, ठीक है। वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी जी थे। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? नंदकिशोर सिंह जी थे, ठीक है। तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष नंदकिशोर सिंह और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये केसी नियोगी जी थे। ऋत्विक रंजन पांडे अभी हाल ही में वित्त आयोग के सचिव बनाए गए हैं सोलहवें वित्त आयोग के। और सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अरविंद पनगड़िया को नियुक्त किया गया है। और अरविंद पनगड़िया जी जो है वो नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। और अभी नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो ये सुमन बैरी है, ठीक है। अभी भी याद रखिएगा, अभी नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बैरी है। अभी नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो ये तो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ही होते हैं। नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या होती है? नीति आयोग की फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, national institution for transforming India. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये एक जनवरी एक जनवरी 2015 में इसकी स्थापना हुई थी नीति आयोग की, ठीक है। और वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। ये भी MPPSC के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो देखिए नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है और इसके साथ ही ऋत्विक रंजन पांडे को इस आयोग का सचिव बनाया गया है। वित्त आयोग की बात करें तो वित्त आयोग संघ और राज्य सरकारों के बीच कुछ राजस्व संसाधनों के आवंटन के उद्देश्य से एक संवैधानिक निकाय है, ठीक है, संवैधानिक निकाय है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना भारतीय राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत की गई थी।
इसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और हर पाँच वर्ष में राष्ट्रपति को भारत के वित्त आयोग का गठन करना होता है। एक अध्यक्ष होता है इसमें और चार सदस्य होते हैं। चारों सदस्यों को उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के रूप में योग्य होना चाहिए, या तो वित्त में जानकार होना चाहिए या वित्तीय मामलों में अनुभवी होना चाहिए और प्रशासन में होना चाहिए या अर्थशास्त्र में ज्ञान होना चाहिए। और सभी नियुक्तियां देश के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और देखिए कल का हमारा क्वेश्चन था, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Madhya Pradesh में नवीनतम पचपनवा जो जिला है मैहर, तो इसका गठन कब किया गया था? तो ये 5 अक्टूबर 2023 को किया गया था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। डेट याद रखिएगा, 5 अक्टूबर 2023 को हमारे Madhya Pradesh का पचपनवा जिला बना था। ठीक है, कौन सा? मैहर। किस जिले से अलग होकर बना था? तो ये सतना डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। ठीक है, तो मैहर किस डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था? सतना डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। और देखिए बात करें यहाँ पर 5 अक्टूबर 2023 को दो जिलों का गठन किया गया था। कौन कौन से? एक तो मैहर का और एक पांडुरना का। पांडुरना का पांडुरना जिला जो है वो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। पांडुरना छिंदवाड़ा से अलग होकर बना था। कब? 5 अक्टूबर 2023 को। पांडुरना हमारे Madhya Pradesh का चौवनवा डिस्ट्रिक्ट है। चौवनवा कौन सा हो गया? पांडुरना हो गया। पचपनवा पचपनवा कौन सा हो गया? तो ये मैहर हो गया। और तिरपनवा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तो ये हमारे Madhya Pradesh का मऊगंज है। मऊगंज डिस्ट्रिक्ट किस जिले से अलग होकर बना था? रीवा डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। कब? 13 अगस्त 2023 को बना था। ठीक है, तो 2023 में हमारे Madhya Pradesh में तीन जिलों का, का गठन किया गया था। एक तो मऊगंज, पांडुरना, मैहर। ठीक है, मऊगंज जो है वो रीवा डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। कब? तो ये 13 अगस्त 2023 को बना था। पांडुरना जो है वो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था। कब? 5 अक्टूबर 2023 को। और मैहर जो है वो सतना जिले से अलग होकर बना था। कब? 5 अक्टूबर 2023 को। देखिए आज के लिए आपका क्वेश्चन है, ये MPPSC 2023 का जो question papers है उसमें पूछा गया था के के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? चार वर्ष का, पाँच वर्ष का, छः वर्ष का या दस वर्ष का? तो इसका आंसर पूरा डिटेल में लिख के दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और देखिए ये है हमारा Telegram channel target CivilServices, तो इस पर डेली ट्वेंटी क्वेश्चन के क्विज होते हैं जिसमें Madhya Pradesh जी के, Madhya Pradesh current affair, national current affair सारे सारे क्वेश्चन इंक्लूड होते हैं। तो आप भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.